बॉलिवुड स्टार शारुक खान के बेटे आर्यन खान वाटसेप पर अग्यात लोगों से चरस खरीदने और पैसों की लेंदेन की बात कर रहे थे ऐसे में पता लगाना जरूरी है कि वो किन से बात कर रहे थे क्योंकि इस बात्चीत में उन्होंने कोड नामों का इस्तमाल किया था सोंवार को केस की सुनवाई के दौरान कोर्ट में एडिशनल सॉलिसिटर जनरल अनिल सिंग ने कहा NCB ने आरियन खान के फोन को जब्त कर लिया है इस फोन में कई ऐसी संदिक्द चैट स्पाई गई है जो टीलर्स के साथ उनके कनेक्शन की और इशारा करती है इसलिए ये जरूरी है कि हिरासत में रिमांड के दौरान सभी आरोपियों का आमना सामना कराया जाए तो चलिए आपको बता देते हैं कि आखिर कार आरियन खान की ऐसी कौन सी चैट थी जो की वाकई में उनको शक के घेरे में डालती है सबसे पहला मैसेज जाता है यहाँ पे आरियन खान के तरफ से जहाँ पे वो बोलते हैं कि यह सब फेक है राइट यह मेरे लिए जाना बहुत जरूरी है उनको रिपलाई आता है हमें कोई आइडिया नहीं है क्योंकि वो और जो दूसरे लोग हैं उनको एंट्री पे पकरा गया है गेट पे पर जहां तक मैंने सुना है उनको फॉल्स ली फसाया गया है और उन्होंने बस कुछी लोगों से मुलाकात की थी वो इतना बेवकूफ नहीं हो सकता कि वो इतने ड्रक्स अपने साथ में कैरी करें और यहां पे बहुत ज़ादा थोरो चेकिंग चल रही है तो दोस्तों ये थे वो चैट्स जो की आरियन खान के कुछ टीलर्स के साथ हैं और ये उनके ड्रक्स में शामिल होने के लिए और जादा इशारा करते हैं एंट्रोटेन्मेंट दुनिया की ऐसे ही हर ख़बर को पाने के लिए जुड़े रहे हमारे चानल के साथ हैं